लोकसभा में गुरुवार को प्रश्नकाल के दौरान एक पूरक प्रश्न का उत्तर देते समय भाषा के इस्तेमाल को लेकर अध्यक्ष om birla और केंद्रीय शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी के बीच हल्के फुल्के अंदाज में नोकझोंक देखने को मिली। प्रश्नकाल के दौरान दिल्ली से बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने आयुष्मान भारत कार्ड के अभाव में दिल्ली और पश्चिम बंगाल में प्रवासी मजदूरों को होने वाली कठिनाइयों के बारे में सवाल पूछा था। जैसे ही केंद्रीय मंत्री ने अंग्रेजी में जवाब देना शुरू किया, om birla ने उन्हें टोकते हुए यदि संभव हो तो हिंदी में बोलने का अनुरोध किया। इस पर हरदीप सिंह पुरी ने कहा, अध्यक्ष महोदय, मैं हिंदी में उत्तर दूंगा, यदि आप चाहें तो मैं पंजाबी में उत्तर दे सकता हूं। मनोज जी पंजाबी समझते हैं, लेकिन चेयर से जिस तरह के निर्देश आ रहे हैं वो दूसरों के लिए भी होना चाहिए। इसके बाद पुरी पंजाबी में बोलने लगे। लोकसभा अध्यक्ष ने हरदीप सिंह पुरी को फिर टोका। उन्होंने कहा, मुझे पता है कि आपको कई भाषाएं आती हैं, आप अंग्रेजी में भी जवाब दे सकते हैं, लेकिन यहाँ हिंदी और अंग्रेजी के अतिरिक्त किसी अन्य भाषा में बोलने के लिए आपको पहले मुझे लिखित में देना होगा। पीठासीन की हिदायत को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय मंत्री पुरी ने कहा, मैं भोजपुरी टच देते हुए हिंदी में जवाब देता हूँ। इसके बाद उन्होंने सवाल का हिंदी में जवाब दिया। नसीहतों का दौर सिर्फ यही नहीं रुका। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने मनोज तिवारी के सवाल के जवाब में केंद्रीय योजनाओं पर दिल्ली और पश्चिम बंगाल में अमल न होने को लेकर लोकसभा अध्यक्ष से कहा कि उन्हें इस मामले में दोनों राज्य सरकारों के साथ आम आदमी पार्टी और तृणमूल कांग्रेस को भी निर्देश देना चाहिए कि वो केंद्र की योजनाओं को ठीक तरीके से लागू करें। इसके जवाब में स्पीकर om birla ने कहा, केंद्रीय मंत्री को पता होना चाहिए कि चेयर यहां से राज्य सरकार या फिर किसी राजनीतिक दल को इस तरह का निर्देश नहीं दे सकता, वो सिर्फ केंद्र सरकार को ही निर्देशित कर सकता है। तो संसद की इस हल्की फुल्की नोकझोंक के विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.